अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं aslam alam और आप देख रहे हैं Gulf Xpert. दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों के टोटल छः सवालों के जवाब देने वाला हूं। मेरी कोशिश होगी कि जवाब को मुख्तसर रखूं ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी न हो जाए। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं और लेते हैं आज का पहला सवाल। आज के पहले सवाल में आप में से किसी भाई ने पूछा है, सर मैंने कंपनी में चार महीना काम किया और वापस आ गया इंडिया इमरजेंसी में, फिर नहीं गया, मेरा आईडी 18/9/2024 तक वैलिड है, तो क्या मैं दोबारा कतर जा सकता हूं या नहीं? तो आपने जैसे बताया है कि आपका आईडी 18 सितंबर 2024 तक के लिए वैलिड है। अगर आपको कतर से आए हुए छः महीना से ज़्यादा नहीं गुजरा है तो इस सूरत में आप आसानी से कतर जा सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन अगर आपको छः महीना से ज़्यादा गुजर गया है तो आपको जाने के लिए रिटर्न परमिट चाहिए, जो कि कंपनी या ये के कफिल की तरफ से चाहिए। आपने यहाँ पर यह भी नहीं बताया कि आप इमरजेंसी छुट्टी में आए थे तो आप कंपनी से पूछ करके आए थे या ये कि बिना पूछे आए थे। अगर आप पूछ करके आए हैं तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप कंपनी से बात करके जा सकते हैं। अगर आप ये पूछना चाह रहे हैं कि आप उस कंपनी में नहीं जा करके दूसरी कंपनी में जाना चाहते हैं तो ये आपके लिए अभी पॉसिबल नहीं है। जब तक आपका कतर आईडी कैंसिल नहीं होगा तब तक आप दूसरी कंपनी में नहीं जा सकते हैं। आज के दूसरे सवाल में आप में से किसी भाई ने पूछा है, आज़ाद वीज़ा पर नया आदमी गया है, पंद्रह दिन हुआ है, आईडी नहीं बना है, पुलिस ने पकड़ लिया, इंडिया भेज देंगे या क्या होगा, प्लीज़ इन्फॉर्मेशन दीजिए। सवाल करने वाले भाई ने यहाँ पर यह नहीं बताया है कि पुलिस ने क्यों पकड़ा, किस कंडीशन में पकड़ा है, किस हालत में पकड़ा है। अगर आप ये चीज़ मेंशन कर देते तो मेरे लिए जवाब देना और भी आसान हो जाता। बहरहाल जो भी कंडीशन हो, आपने जैसे बताया है कि पंद्रह दिन हुआ है इसको फ्री वीज़ा पर गया है कतर, तो यहाँ पर आप लोगों को बता दूं कि कतर में फ्री वीज़ा नाम कोई चीज़ नहीं है, आप इसको वर्क वीज़ा बोलिए। तो वर्क वीज़ा पर जाने के बाद अगर पुलिस वाले कहीं पर पकड़ लेते हैं तो कंपनी के जो मंदूब होता है वो सीआईडी में जाकर के बातचीत करके उसको वर्कर को छुड़ा करके ला सकता है। तो आपका बंदा जिस कंपनी में काम कर रहा था, जिस कंपनी का वीज़ा है, उस कंपनी से कांटेक्ट करके बोलिए उसको मंदूब को, वो सीआईडी में जाकर के वर्कर को छुड़ा करके लाएगा। अगर नॉर्मल केस है तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अगर कोई इलीगल काम करते हुए पकड़ा गया है तो छुड़ाने में दिक्कत हो सकती है। ऐसा भी हो सकता है कि आपके बंदे को घर भेज दिया जाए। आपने यहाँ पर मेंशन नहीं किया है, इसलिए मैं इसके बारे में आपको डिटेल से नहीं बता सकता हूँ। आज के तीसरे सवाल में आप में से किसी भाई ने पूछा है, सर मैं अपनी कंपनी में रिज़ाइन डाला था, अब वो कंपनी मुझे कैंसिल भेजना चाहती है, जबकि मैं कैंसिल नहीं जाना चाहता, मैं जॉब चेंज करना चाहता हूँ, वो चेंज करने नहीं दे रही है। आपने यहाँ पर यह नहीं बताया कि आपको कंपनी में काम करते हुए कितना साल हो गया है, आपका एग्रीमेंट एक्सपायर हुआ है या नहीं हुआ है। ऐसा तो नहीं है कि आप बीस साल में ही रीज़न दे रहे हैं। अगर इसके बारे में भी आप बताते तो आपको जवाब देने में और भी ज़्यादा आसानी होती। अगर आपका एग्रीमेंट एक्सपायर हो गया है और आप कंपनी में रिज़ाइन दे करके दूसरी कंपनी में चेंज करना चाहते हैं, इस सूरत में अगर आपको कंपनी कैंसिल भेज रही है तो आप लेबर मिनिस्ट्री में जाकर कंप्लेन कर सकते हैं, वहाँ पर केस लड़ सकते हैं, आपकी जीत होगी। बहरहाल जो भी सूरत हो, अगर आपको लगता है कि आपके साथ में नाइंसाफ़ी हो रही है तो आप लेबर मिनिस्ट्री में कंप्लेन करके केस लड़ सकते हैं। यहाँ पर गलती दोनों की तरफ से देखी जाती है। बहुत सारे वर्कर भी ऐसा करते हैं कि वहाँ पर काम करने के लिए जाते हैं, दो चार महीना के बाद ही दूसरी कंपनी में चेंज करने के लिए सोचने लगते हैं, जो कि हंड्रेड परसेंट गलत है, कंपनी को इसमें नुकसान है। इसी तरह कंपनी वाले की तरफ से भी गलती ये देखी जाती है कि वर्कर को पाँच पाँच साल हो जाता है या ये कि दो साल हो जाता है, एग्रीमेंट एक्सपायर हो जाता है, फिर भी उसको कंपनी वाले चेंज करने के लिए नहीं देते हैं। इसमें जो भी कंडीशन हो आप लेबर मिनिस्ट्री में जाकर के हेल्प ले सकते हैं। आज के चौथे सवाल में आप में से किसी भाई ने पूछा है, भाईजान मैं कतर से छुट्टी आया था और वापस नहीं गया तो मैं कब तक कतर जा सकता हूँ? आपका जब तक कतर आईडी कैंसिल नहीं होगा, आपका इकामा कैंसिल नहीं होगा, तब तक आपको दूसरा वीज़ा निकालने में दिक्कत होगी। तो आप ऐसा करें, अपने कतर आईडी को कैंसिल करवा लें, उसके बाद में नया वीज़ा के लिए ट्राई करें। आज के पांचवें सवाल में आप में से किसी भाई ने पूछा है, भाईजान मैं नया आया हूँ, दो महीना हो गया है मुझे आके, जहाँ काम करने आया था उधर काम नहीं है तो मुदीर बोलता है कि आईडी नहीं बनाएगा, तो ऐसी हालत में क्या बिना आईडी के तीन महीना से पहले कहीं ट्रांसफ़र ले सकता हूँ? आपने जो सवाल किया है कि बिना आईडी के आप किसी दूसरी कंपनी में ट्रांसफ़र ले सकते हैं या नहीं ले सकते हैं, इस सवाल को लगभग मैं दो महीना पहले कतर में मौजूद अपने एक रिलेशन से पूछा था जो कि टाइपिंग सेंटर में काम करते हैं। तो उन्होंने कहा था कि अभी कतर में वीज़ा ट्रांसफ़र का काम बहुत मुश्किल से होता है, तो आपके लिए मेरा सजेशन ये है कि आप किसी टाइपिंग सेंटर में जाकर के बात करें, वहाँ पर आजकल क्या रूल चल रहा है आप लोगों को मालूम हो जाएगा। इस सवाल को मैं आप लोगों के साथ में भी शेयर कर रहा हूँ। आजकल में आप में से किसी भाई ने कतर आईडी बनाने से पहले पहले अगर अपना वीज़ा किसी दूसरी कंपनी में ट्रांसफ़र करवाया हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं ताकि सारे लोगों को पता चल सके। आज के आखिरी सवाल में आप में से किसी भाई ने पूछा है, सर हम कतर में बिजनेस करना चाहते हैं, कैसे और क्या करना पड़ेगा, प्लीज़ इसके ऊपर एक वीडियो बना दो। दोस्तों, दो तीन दिन पहले मैंने एक वीडियो आप लोगों के साथ में शेयर किया था जिसमें मैंने कहा था कि किसी कतरी के घर में रहते हुए आप किस तरह अपना छोटा मोटा बिजनेस सेटअप कर सकते हैं, जिसमें मैंने लगभग तेरह या के चौदह आइडियाज़ आप लोगों के साथ में शेयर किया था। तो आप में से जिन जिन भाइयों के अंदर में ये सवाल है तो उस वाली वीडियो को ज़रूर देख लें, इसका लिंक आप लोगों को यहाँ पर नज़र आ रहा होगा। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके आगे ज़रूर शेयर करें। इस वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।